सिद्दार मया करनाटक के सीम बन गए हैं उन्होंने मंतरीपद और गोपि-नियता के सपत ले लिया, उनके साथ ही डिके शिवकुमार ने उपमुख्य मंतरीपद की शपत की शपत ली, इस बीच राहूल गांदी क्या कुछ कह रहे हैं सुनवा देते हैं परूक अब्दुल्ला जी दी राजा जी अब्दुल्चमाज सम्धानी जी अनिल देशाई जी जयंत शोधरी जी दिपांकर भटचारिया जी डॉक्टर तिरुमा वर्यलन जी कमल हसन जी प्रेमचंद्र जी प्रियांका गांदी जी चीफ मिनिस्टर सिद्धर मया जी दीकेश शिव कमार जी स्टेज पे हमारे वरिष नेता प्यारे कारेकरता भाईयों और बहनों आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार करनाटक की जनता को मैं दिल से अपनी ओर से कॉंग्रेस पार्टी की ओर से धन्यवाद करता हूँ आपने पूरी तरह कॉंग्रेस पार्टी को समर्थन दिया पिछले पांच सालों में आपने कौनसी मुश्किले सही वो आप और हम जानते हैं मीडिया में बहुत लिखा गया कि ये चुनाव कॉंग्रेस पार्टी क्यों जीती तम मेलर उन्दू समर्थ दिन्दा कॉंग्रेस पक्षिके ये उन्दू चुनावने लिए गेलवा गिदे अलग अलग अलिसिस हुई अलग अलग थियरिया चाली चालू की गई इस जीत का सिरफ एक कारण है और ये कारण है कि कॉंग्रेस पार्टी करनाटक के गरीबों के साथ, कमजोडों के साथ, पिछडों के साथ, दलितों के साथ, आदिवासियों के साथ कड़ी हुई हमारे पास सचाई थी और गरीब लोग थे इवत्तु नम्जते हिंदुड दवरों बड़ों निंतिदार है बीजेपी के पास धन, दौलत, पावर, पुलीस, साड़ा कुछ था और उनकी सारी की सारी ताकत को करनाटक की जनता ने हरा दिया उनके भरष्टचार को हरा दिया उनके भरष्टचार को हरा दिया इवत्तु अवराउं दू भरष्टचारा निव तिरसकारा माड़ी सोल सिद्दी दिया इवत्तु अवराउं दू दू द्वेशद राजकार्णा निव सोल सिदी दिया जैसे हमने यात्रwatch में कहा था कि नफरत को मिटाया महबबत जीती इवद तू कॉंग्रेस पक्षा उंदू सपष्टवाद नता संदेशा कोटि दे दूएशा ना मुक्सी प्रीती ना हड सी नंता उंदू संदेशा बाजार में करनाटक ने लाकों महबबत की दुकाने खोली है इवद तू यह उंदू दू द्वेशाना मुक्साद रली लक्षांतर संख्यली करनाटक दूरता वेला कुड़ा श्रमाहा की दिरा पिछले पांच साल आपने ब्रश्टाचार सहा करदा आई दोर्श दिन्दा न वो ब्रश्टाचाराना नोड़ दिरा हमने आपसे पांच वाइदे किये थे ना वु निमगे आई दू वचनगरना आई दू प्रमानगरना माले दू पहला वाइदा ग्रह लक्ष्मी दो हजार रुपे हर महीने महिलाओं को नाव कोटनता नाव कोटनता मनले आश्वासने ग्रह लक्ष्मी प्रतियोंदू येड मगू कुडा येड सावर रुपाई यंता दूसरा वाइदा ग्रह जोती 200 यूनिट बिजली मुफ्त में नाव कोटनता येडने मातू निमलर्गू कुडा ग्रह जोती इनूरू यूनिट करेंट उचित वागी तम मलर्गू कुडा चोता वाइदा शक्ती महिलाओं को फ्री बस ट्रावल पूरे करनाटक में नालक ने कोटित दंता मातू उचित वागी महिले रगे करनाटक राजिगलली बस्रिगलली प्रवासा उचिता और पाचमा वाइदा युवा निधी 3000 रुपे हर महीने ग्रैजुएट्स को और 1500 र रुपाई डिप्लमा दर गे सावर दा इनूर रुपाई तम मेलर्गो कोटि दीवी मैंने आपसे कहा था कि हम जूटे वाइदे नहीं करते हैं ना निम मेलर्गो कुडा मात कोटि दे ना व सुल्ड आश्वास निगल कोडनता और अला जो हम कहते हैं हम कर दिखाते हैं ना नूर दें नडियंता और ना व अंते दिवी एक दो घंटे में करनाट की नई सरकार की पहली कैबिनेट मीटिंग होगी उस कैबिनेट मीटिंग में ये पांच हमारे जो वाइदे हैं ये कानून बन जाएंगे सरकार का लक्ष जो हमारे किसान है, मजदूर है, छोटे दुकानदार है, युवा है, उनकी रक्षा करना और उनके भविष्य को सुनेरा बनाना है हमारे को एक साफ सुत्री नौन करप सरकार देंगे, ना वंदू ब्रष्टा अचारा मुक्त वादनता, सुसंद्र वादनता, सरकाराना तम मेलर्गू कुड़ा इसंद्र बली कोड़ती वनता, आश्वासने कोड़ती वनता, एक बार फिर करनाटक के हर युवाक्स, मातायों भेनों को धन्यवाद, आपने अपना प्यार और अपनी शक्ती कॉंग्रेस पार्टी को दी, हम इस बात को कभी नहीं भूलेंगे, ये सरकार करनाटक की जनता की सरकार है, आपकी सरकार है, इयोंदू कॉंग्रेस सरकारा और ये दिल से आपके लिए काम करेगी, यूरू मनस पूर्वक आगी, श्रदे आगी, निम्गोस करा दुडी तरह, नमस्कार, जैहिंद, नमस्कार, जैहिंद, ये गाया, तमबन उद्धेश इसी, नमर आश्ट्रिया कॉंगलेस पक्षदा अध्यक्षरांता, मल्लिकाजिन करगेस से अबरों उन्दू संदेश वन्ना कोड़ता है दारे, वेदके मेले, वेदके मेले, आश्टिन राधंता, नम्म आच्चुमेच्चिन नायक राधंता, स्री राभूल गांधीजी आवरे, प्रियांका गांधी आवरे, तो करनाटक की नई सरकार का गठन हो गया है राहूल गांदी ने मंच से बड़ा बयान देते हुए कहा है कि दो गंटे में करनाटक की कैबिनेट की पहली बैठक होगी और कॉंग्रेस ने जो पांच वाइदे किये थे चुनावों में उन वाइदों को कानून बना दिया जाएगा करनाटक की जनता से किये गए पांच वाइदे आज ही पूरे किये जाएंगे करनाटक की नई सरकार की परियास कोशिष यही रहेगी कि करनाटक की जनता के हित में करनाटक की नई सरकार कौंगरेस सरकार काम करे ये राहूल गांदी ने मंच से कहा है इसके साथ ही राहूल गांदी ने ये भी कहा इस जीत का एक ही कारण है कि कॉंग्रेस के साथ सब खड़े थे अलाकि बीजेपी को भी उन्होंने निशाने पर लेते हुए कहा कि बीजेपी के पास धन, दौलत, पावर और पुलिस थी लेकिन कहीं न कहीं बीजेपी के धन, दौलत, पावर पुलिस को करनाटक की जनता ने हरा दिया करनाटक की जनता ने बीजेपी को नफरत को हरा दिया करनाटक की जनता ने बीजेपी के ब्रस्टाचार को हरा दिया ये बातें राहूल गांदी ने मंच से कही हाला कि उमीद ये भी जताई जा रही थी कि करनाटक की नई सरकार के गठन के अफसर पर विपक्षी एकता भी देखने को पूरी तरह मिलेगी लेकिन कहीं ना कहीं ममता बनर जी उदव ठाकरे और अखिलेश यादव ने दूरी बनाई रखी जबकि मायावती केसियार और केजरी वाल को नियोता ही नहीं भेजा गया तो सीधा महमानों के पास चलेंगे और चर्चा की शुरुआत करेंगे इसी बड़ी खबर पर हमारे साथ तीन खास महमान जुड़ गए है सबसे पहले सुदा मिश्रा जी आपी के पास आऊंगा नई सरकार बन गई है करनाटक में कॉंग्रेस की राहुल गांदी ने एलाम कर दिया है कि दो घंटे के अंदर ही पहली कैबिनेट की बैटक होगी और जो पांच बड़े वाइदे किये थे उनको कानून बना दिया जाएगा जी आशेश जी बहुत बहुत धन्यवाद सबको बढ़ाई क्योंकि करनाटक का जो चुनाओ था और उसकी जीत का जो संदेश है जी उसने इसपस्ट कर दिया है कि लोगतंत्र में कोई अजेया नहीं होता है जी और जो अजेयता का दंभ भरता है उसको यह समझना कि जनतंत्र में लोगतंत्र में जन्ता सी मूल है झी और जिस चुनाओं में यह मनतर है कि असली मुद्दों से बाड़का के हम चुनाओं को तमाम भवहं अत्मक और बन्हास even to को हवा दे के जीत सकते हैं जंता нос बाद को नकार दिया जनता ने संदेश दिया कि जो उसके मूल मुद्दे हैं उन पे केंदित होके भी चुनाओ जीता जा सकता है जी आज शीच ची मेरी अवास बहुत इको हो रही है ची कि आप बोले मैं तो में चीज़े कि जो संदेश आया है देश के लिए और यह बहुत ही बहतर जनता को ही दूर कर दिया गया था और मात्र भावनात्मक और कुछ उनमादी और ऐसे पहलों को लेके बाते की जारे थी जिनसे जनता का कोई सीधा सरोकार नहीं था ठीक है उनके जीवन चरिया की कोई बात नहीं थी तो पहली बार यह संदेश जनता के बीच से निकल के आय अगर उनके मसलों को बार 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 दूर किया जता रहेगा, तो जन्ता स्वयम जाक़े, उन लोगों को जरूर है सबग देगी, जो है सोचते हैं कि अजेयता हमने कमा लिए और अजेये बने रहेंगे, उसमें इसका लोकतंत्र में कोई अस्थान नहीं है, जन्ता का लोकतंत् पैसे और पसीने की लड़ाई थी करनाटक की जंता ने बीजे पिक को आईना दिखा दिया लगातार यही कह रहे हैं कॉंग्रेस के तमाम नेता सबसे पहले तो मैं सुदाजी को बढाई देता हूं कि आज उनकी सरकार बन गी एक और स्टेट में कम से कम दो तिन स्टेट का नाम तो ले पाएंगी और बढाई देता हूं कि आज उनका जनम दिन है बहुत सुप दिवस है और उस दिन उनने सरकार बनाई लेकिन बड़ा में जो जायर बना हुआ है वो आज भी नहीं चुके राउल गानी ने जित्रा पिस बरा पातन जिसे ऐसे लग रहा था कि वो अलेक्शन रेली में बोल रहे हैं कह रहे थे कि हमने प्यार की तुकान खोल ली अरे भाई तुकान खोल ले ही तो आप आए हो यह तो आपका एटिय जाने जा रहे हैं जिनका जूटा वाइदा करके आप लोगों के साथ आए क्या राउल गांदी जी आपको पता है कितने हजार करोर रुपे पर यह का खर्चा है जो पांच गारंटी इनों ने बताई है मैं आपको आसीज जी बता देता हूं शिक्स्टी एट थाउजन करोर 68000 करोर रुपे का खर्चा उसके अपर होने वाला है वो कहां से आएगा कि डॉलप्मेंट जो है करनाटका का सेक्रिफाइस हो जाएगा उन्हें से राउल गांदी जी जिस तरह से बात कर रहे हैं जैस कहरे मेरे दिल में प्यार है उनके दिल में जितरा जैर है वो तो सारी जन्ता ना भी देखा है वो कह रहे हैं कि हमारे यहां जो भी हमारी पीजेपी के पास पावर की सब कुछ सा राउल गांदी जी अब तो जूट बोलना छोड़ दो आपने पिछले दिनों में पूरी पार्लियामेंट को अडानी इशू पे रोग दिया था पूरा नास्त जो जी जूटे-वायदे करके आई है और आने वारे समय में जिस तरह से जन्ता के सातरा मैं आज कह रहा हूं मैं अपनी हार स्विकार करता हूं और इनको बधाई दे रहा हूं लेकिन मैं इनके इनके बारे में क्योंकि राओ ग्रांदी अगर नहीं बोलते तो मैंने नहीं बोलना था इनके दिरों में जहर बरा है और आज जो एकतागी बात कर रहे हैं अरे आज पर एक अच्छा मुटा था पंदरा लाक रुपे का वादा भी याद रखिएगा दोजार चौबिस के जनता में याद करा देगी क्योंकि जब भी बता और पत्तरकार हम कहीं जाते हैं फील्ड में तो पहला सवाल जनता जनारदन का पंदरा लाक से ही शुरू हो जाता है आसी जी आपको 15 लाक रुपे को समझाईए कि अगर सारा काला धन आ गया तो अभी तक नहीं आ पाया है तब हो हरे के पंदरा अजार किसी के बैंक में देने के लिए जितना काला धन आया है उसका बंटवारा किस अधार पर किया गया है वही बता दिजी आज जनता को जितना आया है उसके अधार पर कितने पंदरा अजार दिये हों पंदरा सौ रुपे दिये हों डेर Hurry Fr. लाक रुपे दिये हो 15 लाक नहीं दिये तो वही बता दीजे जैंदर पंदरा सौ ये भिजवा देते चलिए ठीक है मैं आऊँगा आपके पास दिलीब जी के पास जाना है वक्त का मैं दिलीब जी नई सरकार बन गई है कॉंग्रेस की करनाटक में लेकिन कहीं न कहीं आज उमीद थी कि विपक्षी एक्ता भी वहाँ पर देखने को मिलेगी लेकिन दो चीजे हैं पहली बात ये कि क्या सिद्धा और डीके की जोड़ी पूरे पांच साल करिश्मा दि थी कहीं न कहीं सीदे तौर पर ममता बनर जी उदव ठाकरे अखिलेश यादव ने दूरी बनाए रखी जबकि केजरीवाल मायावती और केसियार को नियोता ही नहीं भेजा गया क्या कहेंगे पहला सब्सक्राइब चाहए नहीं करेंगे बाकि जो तीन ने किये हैं वो सब कांग्रेश के थे तो हिनिक माना जा सकता है कि ये यथ अपना पांप साब कारेकाल पूरेंगी और पर आगर तस्वीर बदलती है लोकसभा चुनाओं के बाद इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं होगी पार्टी यही रहेगी हो सकता है इसी प्रॉमिस के साथ दीचे से कुमाराजी हुए हो कि पहले सिद्धा रमया सीनियर है पुराने सीम है इनको प्रायरिटी दे दी जाए अगले एलेक्षिन के बाद हम कुर्ची पर बढ़ जाएंगी यह आगे पार्टी की डिटर्स पार्टी का सीसने तो डेसाइड तो आपका सवाल है जिए विपक्षी एक्ता देखने की उमीड थी और इन्विटेशन भेड़ा भी गया था लेकिन कुछ लोग में इन्विट जा गई यह बड़ा सवाल है कि ऐसा क्यों हुआ जी अब इसके पीशे की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी क्या है यह तो खर राहुल गांदी जी या जो खड़के सहाब वही जान सकते हैं लेकिन यह मौका विपक्षी ताकत दिकाने का था भी और नहीं भी था अगर सब लोग एक पार्टी जनता के मत से जीत करके आई है तो उस खुशी में सामिल होने के लिए लगबग अपोजिशन के लोग सामिल होते हैं लेकिन दिलिट जी मैं इंटरप्ट कर रहा हूं आपको जिस दिन नतीजे आए थे आपको ध्यान होगा नतीजों वाले शाम और अगले दिन भी तमाम विपक्षी डलों ने इसे ना सिरफ कॉंग्रेस की बलकि विपक्षी डलों की जीत बताया पूरे विपक्ष की जीत बताया था तो ऐसे में चब एक और आप पूरे विपक्ष की जीत बताते हैं करनाटक को तो वहीं आप करनाटक की कहीं ना कहीं जो शपत ग्रहन है उससे दूरी बना लेते हैं या उनको दूर रखा जाता है नियोता ना भेज के ये भी तो कहीं ना कहीं राजनेतिक दृष्टी कौन से बहुत कुछ व्यक्त कर रहा है पहले बात तो एक पार्टी की चीत पूरी विपक्स की चीत होती है मैं इस बात को नहीं मानता हूँ लेकिन ये विपक्स के बड़े नेताओं का ही बयान था संजय राउत ने भी बयान दिया ता आपको ध्यान होगा ये नी गलत है, गलत है, कैसे, कैसे, देखे हर जो regional parties हैं, जितनी भी, हर regional party का अपने एक राज्य में रुत्बा तो है, राज्य के बाहर नहीं, तो वो कैसे कह सकते हैं कि Congress की जीत, पूरे विपक्स की जीत हो जाएगी, क्या वो सब Congress साथ हाथ मिलाने को तयार हैं, मैं नहीं मानता हूँ दीकि पॉलिटिक्स में कहा कुछ भी जाए लेकिन हमको उसना मतलब असल क्या है बीग एन अनलिस्ट मैं उस बात पर बात करता हूँ कि उसकी ग्रैविटी कितनी ही इस तो इस स्टेटमेंट की की कॉंवरेश की जीत पूरे विपक्ष की जीत है इस सब इसमें कोई भी भी भारीपन नहीं क्योंकि उत्तर-प्रदेश में दूसरा विपक्ष हे करनाट करमा बंगाल में दूसरा महारास्टा में दूसरा विपक्षे आप नोर्थ स्टिल चाए मैं आऊंग आऊँगा आओंगा आऊपके पास क्यों नियोते नहीं भेज़े के और क्यों लोग नहीं आए इसके लिए मैं आपको कोई उत्तर देना बेवहारिक भी नहीं समझते हों क्योंकि यह नियोता भेज कौन रहा है और आ कौन रहा है इस पर हम प्रबब्ताओं को कुछ भी कहने का मतलब मुझे लेता ही कहना क्यूंकि इस सवाल की चर्चा आज करनाटक की नहीं सरकार के साथ इसी सवाल की चर्चा है पूरे देश में करनाटक की सरकार में जनता के साथ बाते की गएती हो कितने कैसे और कहां तक पूरी हो पाएंगी, यह सवाल होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह जनता ने विश्वास दिखाया एक पायटे पर, आप जानते हैं कि हम सोच रहे थे, या सभी लोगी सोच रहे थे, कि शायद इतना बहुंद की सरकार ना बनता है, तो प्रश्ण तो यह होना चाहिए, और जनता ने इतना विश्वास दिलाया है, तो उस जनता के विश्वास केमाएने क्या है, अभी अदर्यर्णी सरजी बात कर रहे थे, और जूट और सच, नजाने क्या क्या क्या, अभी आपने RBI का एक देखा होगा, 2000 की नोट वापस लिजा रही है, अब सच जूट के फर्ख को समझने के लिए इतना काफी है, कि जिस नोट बंदी को क्यों किया गया था, कहां से क्या रहा था, आपको मालूम भी चल गया होगा जिस काले धन के लोग बात कर रहे थे, वो आप कह रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार जनता से किये वादों पर ना सिर्फ काम करती है, बलकि वो वादे धरातल पर जल्द से जल्द पूरे हों, ये भी आप लोग कोशिश करते हैं, और राहूल गांदी ने यही कहा है कि दो गंटे में पहली कैबिनेट हो जाएगी और पह जब रहलिया होती है, फूलों की बारिश होती है, नोटबंदी कराई जाती है, ऐसी बहुस चीज़े होती हैं जिनके जरूरत नहीं थी, तब बोज नहीं पड़ता है, तब पैसे कहां से आते हैं, इस पर कोई चर्चा नहीं होती है, जिस दो हजार की नोट को छपवाया ग पैसे को आप अपने उपर खर्च कर रहें, अगर मैं बताऊं कि पिछले, पिछले नौ बर्शों में सिर्फ पधान मंत्री जी ने जो खर्च किया, वो बाकी पधान मंत्रियों के पैरलल कितना है, तो आप उसका उत्तर नहीं दे पाएंगे, उसको आप गुमा जाएंगे, आप ने देखाऊगा एक करनाटक चुनम में पधान मंत्री जी का एक वीडियो बारल हो रहा है, हमारे मादनी ये पधान मंत्री जी का, जिसमें वो खुद बता रहे हैं कि जब वो बिदेश की धर्ती पे गयते भुटान और जाने कहा कहा, वहाँ पे लोगों इनको खुब सालों में क्या हुआ, वही बिदार मंत्री कह रहे हैं कि जब मैं विदेश में जाता हूँ, तो लोग मुझे बैकर के बहुत प्यार कहते हैं, कहते हैं कि जो हमको पढ़ाय था हो भारत देश के लोग के, आप कैसे लोगों को इतना ज्यादा जूट परोस्त करते हैं, का आपके बाद को सुन नहीं पाया था, कांग्रेस परोस्त का काम करती है, परदान मंत्री जी जूट बोलते हैं, जूटे वायदे करते हैं जनता से, जूटे सपने दिखाते हैं, लेकिन करनाटक की जनता ने ये जनादेश दे कर बता दिया है, कि जनता बीजेपी के साथ परदान मंत्री जूट बोलते हैं, अरे जूट तो आपके नेता राउल गादी जी, अभी स्टेज पे पांच मिनट पहले बोल के गए हैं, कि देखिए, इस वक्त जो, मैं अभी आसी जी ने एक सवार पूछा आप से, कि ये जो पांच गारंटी आप दे रहे हैं, और मैंन कैलकुलेक्ट किया है, 68,000 रुपीज हर एक साल का खर्च होगा, वो पैसा कहा से आएगा, क्योंकि आप सारी स्टेज परिच्छा करने आपने कितने करोर रुपए खर्च कर दिये, उसकी बात कर लीजिए, आप लोग अपने खर्चे पे कोई सवाल नहीं खड़ा करते हैं, मन की बात को सुनने के लिए क्या खर्चा किया गया, परिच्छा की चर्चा करने के लिए किसे पैसे खर्च किया गया, आदेवी पुधार मंति जी के सेवाओं और सिद्धाओं को ने कितना खर्चा किया गया, क्या उतना खर्चा किसी अपुधार मंति तरह किया गया, इन क्यों होते हैं यहां पर जब मैं कहुंगी कि हमारे मारे आज़े की राहु की ने पर इस सामार ने जन होने के नाज़ितिया तो बीगी बात हो कि दो मेरे देख पर्लेमेंट बंद रहे उसके सब्सक्राइब के पीछे करनाटक में सरकार बनाने में कॉंग्रेस कामियाब हो गई है लेकिन अब दो हजार चौबिस का लक्षे बढ़ा है और आज जो संदेश कहीं न कहीं जाना चाहिए था पूरे देश में विपक्षी एक ताका वो पूरी तरह से नहीं जा पाया क्योंकि परदान मंत्री पद के चैरे को लेकर अभी भी पेच फसा हुआ है और शायद यही वज़े है कि ममता बेनर जी ने दूरी बनाए रखी उदव ठाकरे मलिका अरजुन खडगे के फोन के बावजुद क्यों नहीं गए इसके ओपर सवाल बरकरार है अखिलेश याद की लड़ाई है वहां कॉंग्रेस और बीजेपी की तो क्या जो अभी सुदा जी और आनन जी कहीं ना कहीं अपने अपने मुद्दों को लेकर चर्चा भी कर रहे थे और आरो परत्यारूप का सिलसिला तो अक्सर देखने को मिलता ही है क्या आपको राजनेतिक रूप से हाल अधेयाद बविशे के नजर आ रहे हैं चुनाव हैं यहान आने वाले चुनाव में कॉंग्रेस की क्या भूमिका होगी तो कॉंग्रेस के सामने भी राजिस्थान एक बहुत बड़ा चैलेंज है राजिस्थान ने जिस तरीके से इनकी पार्टी में आपस में ही फूट चल लई है चाचिन पाइलेट को ले कर गे बा बारती जन्ता पार्टी ने के भी बहुत अच्छा मूव कहला है जो उन्होंने लॉग मिनिस्टर राजिस्थान से बना दिया है तो राजिस्थान एक बहुत बड़ा चैलेंज है कॉंग्रेस के सामने इसके बाद बाकी जो और स्टेट के चुनाव है वो भी चैलेंज है त ठीक है और अगर आप भारती जन्ता पार्टी का भी ग्राफ देखेंगे कि 2017 में जितना जादा उनका भगवा करण था जो भगवा दिखाई देता था भारत के निक्से में अब वो 2030 में काफी कुछ सिमट गया है तो ये दोनों के लिए चैलेंज है अगर करनाटिका और हिम सबा के जो चुनाओं होते हैं वो स्टेट की परिस्थितियों पर निर्भर करते हैं लेकिन इस विजन के साथ में कि भारत को राष्टे लेवे पर कौन सी पार्टी अच्छे तरीके से प्रतिनित दे पाई तो आज की लेट में बाती जन्ता पार्टी की अलावा दूसरी को करनाटका की करता है तो चौबेस का चौबेस की लड़ाई है बहुत मजबूत लड़ाई हो जाए और तब जितने विपक से भी छटके हुए है वो सब की सब कॉंग्रेस के पास चलिए ठीक है सुदा मिश्रा जी तीस सेकंड में फाइनल कमेंट चाहूंगा आपका जल्दी है और अपर यह मान के चलती हूं की सथ्य को आप बहुत देटा ढख सकते हो अपने जूद से लेकिन आप उसको जनता से दूर नहीं कर सकते हो और बार-बार एक ही बात कर प्रके हो जननता को लेकिन सत ऐसी चीज़ है जो कमें अभाती नहीं है तो कंग्रेस उन सारे मुद् जिनका सीधा सरोकार जंता से है और जिसका सधा सराकार जंता से होगा उसके जीतने में समय लग सकता है लेकिन मंजिल दूर नहीं होती है, हमें पुरा पिश्वास है है आनन जी तीस सेकंड में फाइनल कमेंट जल्दी से पिलकुल आसीज जी मेरा कमेंट है कि इस रास्टर को अगर लीड कर सकता है तो भारते जनता पार्टी लेड़ बाई नरिंदर मोदी है कांग्रेस कहीं दूर दूर की दिखाई नहीं दे रही है और कांग्रेस को तो एक क के बात के हवा निकाल दी के कांग्रेस सिर्फ 200 सीट पे लड़ेगी बाकी सब जगापे हम लड़ेगे तो आने वाले समय में मैं मैं सुदा जी से पूछता हूँ है कोई पेस आपके आपकी पार्टी में अधी पार्टी कहती है राहू गांदी को लेकर आओ अधी पार्टी जी के सामने कोई नहीं है भारती जन्ता पार्टी के सामने कोई नहीं तिस सेकंड में फाइनल कमेंट आपका जल्दी से डिलीब जी फाइनल कमेंट आपका मैं यह कह रहा हूँ कि क्या आपको लग रहा है कि अब कही ना कही जिस तरह से करनाटक में सरकार बन चुकी है कॉंग्रेस कितना रिव्यू कर पाएगी और बीजेपी कही ना कही उससे टकराने में कितना बीजेपी को भी काम करने की जरूरत रहेगी? जल्दी से जवाब चाहूँगा, मैं समें यह बिल्कुल भी. उचाई पे बैठा होता है, मेहनत उसकी जादा होती है, क्योंकि उसको नीचे किरने का डर होता है. जो नीचे पाइधान पे पैठा है, उसको अगर मेहनत आएकि तो वो उपर ही जाएगा, नीचे नहीं जाएगा. चर्चा में जुड़ने के लिए, तो अभी के लिए मेरे साथ इतना ही आप देखते रहे हैं, A.N.B. News, नमस्कार.